सुद्प्रवात्म प्रिये विद्यार्तियों में अगेज गुएर साइक आचारी संस्कित राज के माविद्ध दलेटावा आज हम तर्क संग्रे में गुण निरुपण के अंतरगत संस्कार गुण के विशे में पढ़ेंगे उसके पश्चार अन्य दर्व्यों के विशे में भी विस्तार से पढ़ेंगे संस्कार निरुपणम संस्कार तिरुविदह वेगो भावना इस्तती इस्तापकस्चेती वेगह पृत्व्यादी चतुष्ट्य मनोवर्ती अन्भो जन्या इस्मृति हेतु भावना आत्मात्मृति अन्यथा कृतकश्य उन्हें तावत इस्त्यापादगे इस्तती स्तापक है कठादी प्रिच्वी गृति ही अर्थिक में संस्काति इंट्रकादग होता है वेग भावना और इस्तती स्तापक वेग प्रिच्वी जल्द तेज वायू और वन में रहता है अन्भूप से जन्ने इस्म्रति का है तू भावना है वो है केवल आत्मा में ही रहती है अन्य वस्ता में प्राप्त कराने वाले गुण उसी इसको इस्तती स्तापक केते ये गुण चटाई आदी प्रिच्वी में रहता है इसी सार गुण पूर्यों जाते अब हम कर्म निरुपण को देखतें कर्म निरुपणं चलनात्मकं कर्म उदर्वदे सैयोंग हेतु उच्छेपणं सरी सन्निक्रिष्ट सैयोंग हेतु आकुंचनं वी प्रक्रिष्ट सैयोंग हेतु प्रसारणं अन्यत सर्भं गमनं चलने की स्वरुपण वाली किद्याक को कर्म कहते हैं उसके पांच वेद हैं उच्छेपण अप्छेपण आकुंचन प्रसारण और गमन ये पांच वेद कर्म प्रदात के हैं उच्छेपण उपर के देश सैयोंग कहेतु अप्छेपण नीचे के देश सैयोंग कहेतु आकुंचन निकट ले जाने कहेतु प्रसारण दूर करने कहेतु इसके सभी कर्म गमन के अंत्रगत आते हैं आगे सामान्य निरूपणं सामान्तिर वो निरूपणं करते हैं बताते हैं नित्यम एकम अनेक अनुगतम सामान्यम दरव्य गुण कर्म भृति तद दीविदम परा अपर बेहदाद परमसत्ता अपरम दरव्यत्वादी जो नित्य और एक होकर अनेक में अनुगत है उसे सामान्य केते हैं वह सामान्य दरव्य गुण और कर्म में रेता है वह पर सामान्य और अपर सामान्य के वेज से दो प्रकारगा होता है परसत्ता है और अपर जाती त्रवित्व आदी है अस संबाय निरूपणं नित्य संबंद संबाय अयुत्सिद्ध विर्तिही ययो दोयो मद्धे एकम विनिश्यत अवस्तम परासितम एव अवतिष्टते ताव अयुत्सिद्धव यह था अव्यव अव्यव इनव गुण गुणे नव किरिया किरिया वन्तव जाती व्यक्ति विशेश नित्य द्रव्य अर्थे नित्य संबंद को संबाय केते हैं वह अयुत्सिद्ध परदार्थों में रहता है जिन दोनों के मद्दे में एक अवस्ता नश्ट ना होने पर ना होने तक दूसरे के आसित रहता है वेसे दोनों परदार्थ अयुत्सिद्ध कहलाते हैं जैसे अव्यव और अव्यवी की गुण और गुणे किरिया और किरियावान जाती और व्यक्ति विशेश और नित्य द्रव्य अथ अभ्हाव निरूपणम अब अभ्हाव निरूपण करते हैं अनाधी सांत प्रागभाव उत्पत्ते पूर्व कार्यश्य साधी अनन्त प्रद्वन्स उत्पत्ती अनन्त्रम कार्यश्य त्रेकालिक सुन्सरगा अवच्छिन प्रत्योगिता को अत्यंता भावे यता भूतले गटो नास्ती इती तादात में संबन्दा आउच्छिन प्रत्योगिता को अन्युन्ना भावे यता गटे पटोना भूती सर्वे साम प्रदार्था नाम यिथा यिथम उक्तेसु अंतर भावा सब्तेव प्रदार्था इती सिद्दम अर्देखेंगे साथ प्रदार्थों में अभाव साथ वाय मंतिम प्रदार्थ है उद्देश्य प्रकरण में अभाव को चार प्रकरणा बताये गया था प्राग भाव अत्यनता भाव और अन्यूनना भाव अब उनका निरुपन कर रहे है प्राग भगता अनादी सान्त है जो जिसका आदी नहीं है और अन्त है उस अभाव को प्राग भाव कहते हैं वह कारे की उपत्ति के पेले रेता है जिसे यहां घड़ा नहीं है अब घड़े का यहां भाव अनादी है यानि उसका कोई भी समय जारे कफ से है कोई भी नहीं है और जैसे ही यहां घड़ा आ जाएगा उस अभाव का यहां अन्त हो जाएगा तो इसलिए यह अभाव अनादी है और अन्त को प्राप्त होता है यानि कारे के साथ इसका अन्त हो जाता है केसा भाव प्रागवाव येंट पेले घवाव क आरेशित पत्तिय पूर्घवाव दूसा ये सादी अनांट प्रद्वस विठ्पत्ति अनांदम का रेशिय है जिसका आदी है और अन्त नहीं उस भाव को प्रद्वाव केते हैं वेकार्य की उत्त्ति के बाद होता है जैसे गटो नश्ट है गड़ा नश्ट हो गया अब यहां गड़ा था पहले उसका नश्ट हो गया अब वो वो अभाव कब खतम होगा इसका कोई मापक नहीं है तो वह भाव आदी है उसका कार्य उसका आदी हो गया है उसकी कफ से सुरू हुआ है वह वह दो छणपेले घटता जो भी है लेकिन वह अब वह जो शुरू हो गया तो अंत कब होगा इसका कोई मापक नहीं है तो यह है कार्य की उत्पत्ति की बाद था कार्य था और कार्य जब नश्ट हो गया तब यह उत्पन होता है त्रेकालिक यानि भूत वर्षिवर्तमा तीनों कालों में होने वाले और संसर से युद्प्रत्योकता जिसमें हैं उस अबाव को अत्यनता अबाव कहते हैं जैसे की बूतल में घट नहीं हैं यहां पर गूतल में घट का अत्यनता भाव है अंति में तादात में से युद्प्रत्योकता वाले भाव को अन्योन्य भाव का जाता है जैसे की घट पट नहीं है और पट गट नहीं है इन तीनों में ही इन दोनों में परसब अभाव है इस प्रकार यह है द्रव्य प्रदार्थों का हमने विस्ता से दिन कर लिया अब हम जो बुद्धी गुन था उसमें जो अनुभव पढ़ रहे थे उसमें इतारता अनुभव था प्रत्यक्ष् इनके विशे में अब हम विस्ता से पढ़ेंगी अगली कक्षान में